Mini jankari एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलता है social science, science, GK, current topics और सारे सब्जेक्ट्स की इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की जानकारी बिल्कुल कम समय में। तो कम समय में पूरा कॉन्सेप्ट के लिए अभी सब्सक्राइब करें।
worldwar1, इसकी भीषणता का अंदाजा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि इस वार में लगभग 1.7 करोड़ डेथ हुई थी। इस वार को द ग्रेट वार के नाम से भी जाना जाने लगा। यह माना जाने लगा कि आने वाले 50-60 सालों में इतना भयानक वार कभी नहीं होगा। लेकिन इसके 20 साल बाद 1939 में जब सेकेंड worldwar हुआ, तब इसका नाम बदलकर world war 1 रख दिया गया। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि world war 1 शुरू कैसे हुआ, कौन-कौन सी rivalry थी और किसे दोषी ठहराया जाए इन सब में। तो चलिए बैकग्राउंड में चलते हैं। दोस्तों, नाइनटीन सेंचुरी के एंड में डेवलपमेंट की रेस में वेस्टर्न नेशन सबसे आगे थे। इसी बीच कंट्रीज के आपस में ट्रिटीज साइन हो रहे थे, जिसके अनुसार एक कंट्री पर अगर अटैक होगा तो दूसरी कंट्री उसकी हेल्प के लिए आगे आएगी। काफ़ी सारी अलायंस बनी और इन्हीं अलायंस ने नेशंस को दो ग्रुप में बांट दिया। कुल मिलाकर वार जैसी सिचुएशन पूरे वर्ल्ड में बन रही थी। धीरे-धीरे वर्ल्ड की मेजर पावर्स टू ग्रुप में डिवाइड होने लगी। एक था Allied पावर, जिसमें रशिया, ब्रिटेन, यूएसए और जापान था। दूसरी साइड थी central power, जिसमें Austro Hungarian empire, Germany and Turkey था। इस ब्रीफ बैकग्राउंड के बाद अब बात करते हैं causes of world war 1। दोस्तों, अगर Causes की बात करें तो चार मेन रीजन थे world war 1 के पीछे। पहला था मिलिट्रिज्म, यानी कि आपस में टैंक्स, मशीन, नोवेल शिप बढ़ाने की होड़। सभी कंट्रीज अपने आप को सुपीरियर साबित करने में लगी हुई थी। दूसरा रीजन था अलायंस सिस्टम। फॉर एग्जाम्पल 1907 में ट्रिपल इंटेंट नाम की एक अलायंस फ्रांस, रसिया और ब्रिटेन के बीच बनी, जिसमें तीनों कंट्रीज पर अगर किसी पे अटैक हुआ तो दूसरी दोनों कंट्रीज आएंगी। पूरे वर्ल्ड में अलग-अलग अलायंस बन रही थी। थर्ड रीजन था इंपीरियलिज्म, मतलब अपने अपने रूल के एरिया को एक्सपेंड करने की दौड़। सभी कंट्रीज में कॉलोनीज को एक्सपेंड करने की दौड़ लगे हुए थे। फोर्थ रीजन था नेशनलिज्म। नेशनलिज्म का मतलब था ग्लोरी ऑफ वार, यानी कि देश के लिए लड़ना।
तो ये तो थे कुछ फंडामेंटल रीजंस, पर वार का इमीडिएट कॉज क्या रहा जिससे वार शुरू हो गया? दोस्तों, वार का इमीडिएट कारण था ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के प्रिंस आर्चड्यूक फ्रेंड फर्डिनेंड की और उनके वाइफ की हत्या। प्रिंस और उनकी वाइफ बोसीना की यात्रा कर रहे थे, तब 28 जून 1914 को बोसीना के गैवरिलो प्रिंसेप के द्वारा उन पर अटैक हुआ और उनकी हत्या कर दी गई। जिसने हत्या की वह ब्लैक हैंड ग्रुप का मेंबर था, जो कि सर्बिया का ग्रुप था। अब ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर ने सर्बिया पर अटैक करने का और उससे बदला लेने का मन बना लिया था और जर्मनी ने भी फुल सपोर्ट का वादा किया और एक तरह से जर्मनी ने हरी झंडी दिखा दी। तब ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर ने सर्बिया पर वॉर डिक्लेयर कर दी। तो इसी तरह शुरुआत हुआ world war 1 का। तो अब वर्ल्ड वार शुरू होने का दोष किसे दिया जाए? कुछ हिस्टोरियन ऑस्ट्रिया को दोष देते हैं क्योंकि वही पहली कंट्री थी जिसने पहले अटैक किया। कुछ जर्मनी को, क्योंकि जर्मनी ने हरी झंडी दिखाकर ऑस्ट्रिया और हंगरी एम्पायर को उत्साहित किया था। खैर, ये वार शुरू होने के साथ-साथ बहुत तेजी से फैला भी। तेजी से फैलने के कारण बहुत सारे थे। पहला कारण था अलायंस सिस्टम, जिसके कारण बहुत सारी बड़ी-बड़ी मेजर पावर्स जैसे France, Russia, USA, Britain etcetera इस वार में धीरे-धीरे कूदते गए और यह वार एक भयानक रूप ले लिया। दूसरा वजह था जर्मनी और ब्रिटेन के बीच नेवल रेस। दोनों में अपनी नेवी को सुपीरियर प्रूफ करने की होड़ मची हुई थी। कुल मिलाकर ये वार का मेन रीजन बस एक ही था, ज़्यादा से ज़्यादा टेरिटरी को कैप्चर करना। कुछ कंट्रीज ने ज़्यादा एग्रेशन में आकर अनफेयर एक्ट किया। सारी कंट्रीज ने कुल मिलाकर ग्रीडी एक्ट किया, जिस वजह से इस वार ने इतना भयानक रूप लिया और बहुत सारे लोगों की, लगभग 1.7 करोड़ लोगों की मृत्यु हुई। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ऐसे ही टॉपिक पर एक्सप्लेनेशन कम समय में चाहते हैं तो इस चैनल Mini jankari को अभी सब्सक्राइब करें। हमारा उत्साह बढ़ाने के लिए इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। कमेंट में बताएं कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए।